तो बच्चों, इस वीडियो के अंदर हम करेंगे क्लास टेंथ के chapter number eight introduction to trigonometry का एग्जाम्पल नंबर इलेवन। तो Example 11 में हमें दिया है prove that cot A minus cos A, उसके अपॉन में है cot A plus cos A equal to होना चाहिए cosec A minus one upon cosec A plus one. तो मैंने आपको इसका तरीका बताया था पिछले वाले एग्जाम्पल में भी कि क्वेश्चन का शुरुआत कैसे करें। मेन चीज़ है वो, क्योंकि वहीं पर अटकते हैं ज़्यादातर बच्चे। तो पहली चीज़ हम देखते हैं कि कोई आइडेंटिटी लग रही हो तो हम आइडेंटिटी लगाते हैं। इसके अंदर कोई आइडेंटिटी तो लग नहीं सकती, क्योंकि आइडेंटिटी क्या है? आइडेंटिटी का मतलब है कि हमें ऐसे नंबर होने चाहिए थे या ऐसे रेशियोज होने चाहिए थे जिनके अंदर स्क्वायर आ रहा हो। हमारे पास जो तीनों आइडेंटिटी है उनमें स्क्वायर आता है, तो आइडेंटिटी तो लगेगी नहीं। दूसरी चीज़ क्या है हमारे पास कि हम क्वेश्चन को साइन और कॉस में कन्वर्ट करें। तो यहाँ पर हम इसको साइन कॉस में कन्वर्ट करेंगे और वहाँ से कोशिश करेंगे फिर एलसीएम वगैरह लेकर आरएचएस लाने की। तो पहले एलएचएस को ही सॉल्व किया करो और एलएचएस से कोशिश करेंगे हम कि क्या आ जाए आरएचएस। तो पहले हमारे पास जो दे रखा है एलएचएस अपना वो लिख लेते हैं। एलएचएस क्या है, तो एलएचएस दे रखा है cot A minus cos A और उसके अपॉन में क्या है cot A plus cos A. तो आइडेंटिटी तो लग नहीं सकती इसके अंदर, तो हम क्या करेंगे इसको साइन कॉस में कन्वर्ट करेंगे। तो देखो ये दोनों तो पहले से ही कॉस दे रखे हैं, हम क्या करेंगे इस कॉट ए को चेंज करेंगे। तो हमने 8.1 के Introduction में पढ़ा था कि कॉट ए को हम कैसे कॉस और साइन में लिख सकते हैं। तो कॉट ए को हम लिख सकते हैं cos A upon sine A. तो हमने इस कॉट ए की जगह पर क्या लिख दिया, cos A upon sine A, ठीक है, और फिर माइनस फिर ये वाला कॉस ए। तो हमने ये भी चीज यहाँ पर लिख दी। ऐसे यहाँ पर कॉट ए की जगह पर क्या लिख देंगे, जो हमने ऊपर लिखा है cos A upon sine A और फिर प्लस ये वाला कॉस ए। और जो भी चीज आप करते जाओगे उसको आप लिखते जाओगे कि जैसे हमने यहाँ पर क्या किया है, हमने इस जगह पर कॉट ए की जगह पर क्या लिख दिया है, cos A upon sine A, ठीक है, ये चीज हमने करी है, तो ये चीज हमने यहाँ पर शो कर दी। अब इसके बाद क्या किया जाए, तो आपको एक चीज दिख रही होगी, एलसीएम लेने से पहले अगर हम चाहें तो इन दोनों में से क्या ले सकते हैं, कॉमन कॉस ए, और इन दोनों में से भी क्या कॉमन ले सकते हैं, कॉस ए। तो आप चाहो तो एलसीएम भी ले सकते हो, चाहो तो कॉमन भी ले सकते हो। मैं दोनों मेथड से आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर हमने इन दोनों में से क्या चीज कॉमन ले ली, कॉस ए कॉमन ले लिया। तो जब हम पूरे की पूरी कोई नंबर कॉमन ले लेते हैं तो उसमें उसकी जगह पर क्या बचता है, वन बचता है, और अपॉन में क्या है इसके, साइन ए। जब आप दोबारा से कॉस ए की वन में मल्टीप्लाई करोगे तो कॉस ए ही आ जाएगा ना, और फिर माइनस यहाँ का ये कॉस ए कॉमन आ गया तो यहाँ पर क्या बचा, वन बचा, ठीक है, क्योंकि जब हम कॉस ए की मल्टीप्लाई वन में करेंगे दोबारा से कॉस ए बन जाएगा। और ऐसे ही इसके अपॉन में यहाँ पर इन दोनों में से क्या चीज़ कॉमन ले ली हमने, कॉस ए, और यहाँ पर क्या बचा अपने पास, यहाँ पर बचेगा वन, उसके अपॉन में क्या है, साइन ए, और ये वाला कॉस ए भी कॉमन आ चुका है तो यहाँ पर क्या आ गया, वन। इन दोनों में से हमने कॉस ए कॉमन ले लिया, इन दोनों में से कॉस ए कॉमन ले लिया। ये डिनोमिनेटर में, ये न्यूमरेटर में, ये दोनों कैंसिल आउट हो गए।
अब वन अपॉन साइन को हम क्या लिख सकते हैं, देखो साइन और कॉसेक एक दूसरे के होते हैं रेसिप्रोकल, जो यहाँ पर हमें दे रखा है ना कॉसेक ए माइनस वन और कॉसेक ए प्लस वन जो हमें लाना है, तो यहाँ पर हम क्या काम करेंगे, इस वन अपॉन साइन को, वन अपॉन साइन को हम क्या लिख सकते हैं, कॉसेक। देखो यहाँ पर साइन और कॉसेक एक दूसरे के क्या है, रेसिप्रोकल, तो इसीलिए हम कॉसेक लिख सकते हैं वन अपॉन साइन ए और साइन ए को लिख सकते थे वन अपॉन कॉसेक। तो यहाँ पर वन अपॉन साइन है, वन अपॉन साइन की जगह कॉसेक लिख लेंगे। तो यहाँ पर इस वन अपॉन साइन की जगह पर आ गया कॉसेक ए और फिर माइनस वन, और फिर यहाँ पर वन अपॉन साइन ए की जगह क्या आ गया, कॉसेक ए और फिर प्लस वन, ठीक है। और यही अपना क्या था, आर एच एस, देखो यही तो था आर एच एस, तो हम इसके इक्वल टू में लिख देंगे कि यही अपना क्या है, आर एच एस, ठीक है। अब इसका एक मेथड और देखो कि अगर बच्चा यहाँ पर कॉमन ना लेकर एलसीएम लेता, जो मैंने अभी आपको बताया था कि आइडेंटिटी लगने के बाद हम क्या करते हैं, साइन कॉस में चेंज करते हैं फिर एलसीएम लेते हैं, तो अगर आप एलसीएम लेते तो भी यही चीज आती। तो मैं सेकंड मेथड ही बता रहा हूँ इसका, लेकिन उससे पहले आपको क्या काम करना है, यहाँ पर जो आपने कॉसेक लिखा है वन अपॉन साइन की जगह पर, उसको भी यहाँ पर शो करके दिखा दोगे कि हमने वन अपॉन साइन ए की जगह पर क्या लिख दिया है, कॉसेक ए लिख दिया है, ठीक है। तो अब ये आपका पूरा क्वेश्चन हो चुका है। अब इसका मैं एक सेकंड मेथड और बताता हूँ जिसके अंदर हम यहाँ के बाद क्या लेंगे, एलसीएम लेंगे। तो देखो यहाँ पर हम लिख लेते हैं जो अपना एल एच एस है उसको, मैं ये सेकंड मेथड बता रहा हूँ, ठीक है। ये क्या है, ये है सेकंड मेथड। तो इसके अंदर हमने वही लिख लिया cot A minus cos A, और इसके अपॉन में क्या लिख दिया, cot A plus cos A. तो अब सबसे पहले आपको क्या करना है, कॉट ए को जैसे यहाँ पर चेंज किया था, हम इसको लिख लेते हैं cos A upon sine A और माइनस में कॉस ए, और फिर उसके अपॉन में यहाँ पर कॉट ए की जगह पर हमने क्या लिख दिया, cos A upon sine A और फिर प्लस कॉस ए। अब इसको सॉल्व कैसे करते हैं, तो एलसीएम लेने के लिए अगर मान लीजिए यहाँ पर इसके नीचे कुछ नहीं है या फिर वन है, तो इसकी इधर मल्टीप्लाई हो जाती है ऐसे, इसकी इधर मल्टीप्लाई हो जाती है ऐसे। तो सीधा सीधा हम क्या लिख सकते हैं, अब इसको कॉस ए को ऐसे ही लिख लेंगे, कॉस ए माइनस इस साइन ए की कॉस ए में मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो ये हो जाएगा कॉस ए साइन ए, और फिर उसके अपॉन में ऐसे ही ये वाला जो साइन ए है ये आ जाएगा। अब ये पूरे के अपॉन में हो गया, पहले ये बस कॉस के अपॉन में था, अब ये पूरे के अपॉन में आ गया। और फिर इसके भी अपॉन में क्या चल रहा है, ये वाला, तो यहाँ पर इस कॉस ए को तो ऐसे ही लिख लेंगे, और यहाँ पर इस कॉस ए के मल्टीप्लाई में ये वाला साइन ए चला जाएगा इधर, तो ये हो जाएगा cos A into sine A, और इसके अपॉन में क्या दे रखा है, साइन ए।
तो इस वाले साइन से ये वाला साइन क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। आप चाहो तो इसको रेसिप्रोकल कर दोगे, रेसिप्रोकल करने के बाद क्या होगा, तब भी ये कैंसिल ही हो जाएंगे। ये चीज़ मैंने आपको बता रखी है ना, जैसे कि अगर मान लीजिए ये लिखा हुआ है ए अपॉन बी और इसके बाद में ये लिखा हुआ है सी अपॉन डी, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको हम लिख लेते हैं A upon B into D upon C. तो ये साइन ए यहाँ पर आ जाता, इधर मल्टीप्लाई में ये चीज़ अपॉन में आ जाती, वो तब भी कट जाते, बात तो एक ही पड़ती। तो अब इन दोनों में से क्या चीज़ कॉमन आ रही है, देखो कॉस ए यहाँ पर भी है, कॉस ए यहाँ पर भी है, तो दोनों में से क्या चीज़ कॉमन ले ली हमने, कॉस ए। यहाँ पर क्या बचा वन और यहाँ पर क्या बचा साइन ए। उसके बाद नीचे यहाँ पर इसमें से क्या कॉमन ले लिया हमने, कॉस ए, और यहाँ पर क्या बचा फिर वन, और यहाँ का कॉस ए बाहर आ गया तो क्या बचा इसके पास बस साइन ए। ठीक है, इस कॉस ए से ये कॉस ए क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया। तो अब हमारे पास क्या बचा, बस हमारे पास बचा है वन माइनस साइन ए और वन प्लस साइन ए। और साइन को हम क्या लिख सकते हैं, अभी मैंने आपको बताया था कि जैसे वन अपॉन साइन कॉसेक होता है, ऐसे ही साइन को हम क्या लिखते हैं, वन अपॉन कॉसेक। तो इस साइन ए की जगह पर हम क्या लिख लेते हैं, वन अपॉन कॉसेक ए। ठीक है, और ऐसे ही इधर यहाँ पर इस वाले साइन की जगह भी क्या लिख देंगे, वन अपॉन कॉसेक ए। अब इसका एलसीएम कैसे लोगे, जैसे यहाँ पर इस साइन ए की इधर मल्टीप्लाई करी थी, इधर करी थी, ऐसे इस कॉसेक ए की इधर वन में और इस कॉसेक ए की इधर वन में। एलसीएम ऐसे भी ले सकते हैं हम डायरेक्ट, अगर यहाँ पर इसके अपॉन में कुछ नहीं दे रखा है तो। तो अब आगे इसके बाद हम क्या करेंगे, कॉसेक ए की जब वन में मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, कॉसेक ए ही आ जाएगा। वन की मल्टीप्लाई किसी में करते हैं तो वही नंबर आता है ना, और फिर ये माइनस वन, और अब ये कॉसेक जो है ये पूरे के अपॉन में आ गया। और ऐसे ही फिर इधर इस कॉसेक की जब मल्टीप्लीकेशन वन में करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये कॉसेक ए प्लस वन और फिर अपॉन में क्या है इसके, कॉसेक ए। कॉसेक ए से कॉसेक ए कट गया और बचा क्या अपने पास, कॉसेक ए माइनस वन और कॉसेक ए प्लस वन। ठीक है, तो आप कोई से मेथड से कर सकते हो, दो मेथड मैंने आपको बता दिए। आप चाहो तो अगर आर एच एस को सॉल्व करते, आर एच एस से भी एल एच एस ला सकते हैं हम इस वाले क्वेश्चन के अंदर, वो भी एक मेथड है, लेकिन ज़्यादातर मेथड करने की क्या ज़रूरत है, आप नए नए तरीके अपना आप भी कोशिश करोगे तो आप नए नए तरीके अपने आप भी लगाकर देख सकते हो। दो मेथड मैंने आपको बता दिए। तो ये हो गया आपका एग्जाम्पल नंबर इलेवन। अगर इसमें कोई डाउट हो आपको तो कमेंट करके पूछ लेना, और नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम करेंगे इसका एग्जाम्पल नंबर ट्वेल्व।